Sam Pitroda बन गए राहुल के लिए पनौती। मंगलसूत्र विवाद के बाद विरासत टैक्स पर घमासान। पित्रोदा के बिगड़े बोल, भाजपाई खोल रहे कांग्रेस की पोल। नई नीति पर बात, क्या कर देगा कांग्रेस को सत्ता से बाहर? विरासत टैक्स की भरपाई कैसे करेंगे राहुल भाई? लोकसभा चुनाव जो अमूमन तौर पर विरासत की जंग होती दिखती है, जहां चर्चा राजनीति विरासत की होती है, लेकिन सैम पित्रोदा ने विरासत के मायने ही बदल दिए। जहां राजनीति विरासत की चर्चा नहीं, विरासत पर टैक्स देने की चर्चा कर डाली और राहुल की मुश्किलें बढ़ा डाली। वहीं 26 अप्रैल को वोटिंग होनी है। इससे पहले देश में मंगलसूत्र, विरासत, सोना जैसे शब्द चुनावी फिजा में गूंज रहे हैं। पीएम मोदी ने राजस्थान के बांसवाड़ा की सभा में कांग्रेस के मैनिफेस्टो पर निशाना साधा था। कहा था कि उनका मैनिफेस्टो कह रहा है कि वे आपकी संपत्ति का सर्वे करेंगे, फिर आपकी संपत्ति उन लोगों में बांट दी जाएगी जिनके बच्चे ज्यादा हैं। मेरी माँ बहनों का मंगलसूत्र भी नहीं बचने देंगे। इस पर प्रियंका गांधी ने पलटवार किया है। प्रियंका गांधी ने कहा कि जब देश पर मुसीबत आई तो पूर्व पीएम इंदिरा गांधी ने अपना सोना दान कर दिया था। इसी देश के खातिर मेरी मां सोनिया गांधी का मंगलसूत्र कुर्बान हुआ। इतने सालों तक कांग्रेस सत्ता में रही, क्या कभी किसी ने मंगलसूत्र छीना?
दो दिनों में अब ये शुरू हुआ है कि कांग्रेस पार्टी चाहती है कि आपके मंगलसूत्र और आपका सोना आपसे छीन ले। 70 सालों से ये देश स्वतंत्र है, 55 सालों के लिए कांग्रेस की सरकार रही है। किसी ने आपसे सोना छीना, आपके मंगलसूत्र छीने? इंदिरा गांधी ने अपना सोना, जब जंग हुई थी, अपना सोना देश को दिया। मेरी मां का मंगलसूत्र इस देश को कुर्बान हुआ है।
बता दें, इस बीच बीजेपी कांग्रेस घोषणा पत्र में संपत्ति के बंटवारे वाले वादे को लेकर कांग्रेस को घेर रही है। इस बीच विपक्षी दल कांग्रेस एक और नए विवाद में फंस गई है। इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष सैम पित्रोदा के एक बयान पर नया बवाल खड़ा हो गया है। पित्रोदा ने अमेरिका के inheritance tax यानी विरासत टैक्स की वकालत की है, यानी ऐसा टैक्स जो मरने वालों की संपत्ति उसके बच्चों को ट्रांसफर किए जाने पर लगाया जाता है। सैम पित्रोदा ने कहा था कि अमेरिका में inheritance tax लगता है। इसका मतलब है कि अगर किसी के पास 10 करोड़ डॉलर की संपत्ति है तो उसके मरने के बाद बच्चों को सिर्फ 45% संपत्ति ही मिलेगी और बाकी 55% सरकार ले लेती है। पित्रोदा ने कहा कि भारत में ऐसा कोई कानून नहीं है। यहाँ अगर किसी के पास 10 अरब रुपए की संपत्ति है तो मरने के बाद उसके बच्चों को सारी संपत्ति मिल जाती है, जनता के लिए कुछ नहीं बचता। अब इस पूरे मामले को लेकर बड़ा बवाल खड़ा होता दिख रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ की सरगुजा की रैली में बुधवार को कहा कि कांग्रेस के खतरनाक इरादे खुलकर सामने आ गए हैं, इसीलिए वो inheritance tax की बात कर रहे हैं।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी कहा कि पित्रोदा के बयान से कांग्रेस पार्टी एक्सपोज हो गई है। बीजेपी IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने कहा कि कांग्रेस ने देश को बर्बाद करने का फैसला कर लिया है। वहीं कांग्रेस ने पित्रोदा के इस बयान से एक तरह से दूरी बना ली है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि लोकतंत्र में हर शख्स को अपनी राय रखने की आजादी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पित्रोदा के विचार हमेशा कांग्रेस की राय से मेल खाते हों। बहरहाल सियासी लड़ाई के बीच अब सवाल ये उठता है कि inheritance tax क्या होता है, किस पर लगता है और कितना लगता है। दरअसल inheritance tax वो होता है जो किसी व्यक्ति के मरने के बाद उसकी संपत्ति के बंटवारे पर लगता है। अमेरिका के 6 राज्यों में inheritance tax वसूला जाता है। ये टैक्स कितना लगेगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि मृतक व्यक्ति कहाँ रहता था और उत्तराधिकारियों के साथ उसका रिश्ता क्या था। क्या है inheritance tax? अमेरिका में केंद्रीय स्तर पर inheritance tax नहीं लगता है। सिर्फ 6 राज्यों Iowa, Kentucky, Maryland, Nebraska, New Jersey और पेंसिल्वेनिया में ये टैक्स लगाया जाता है। हालांकि ओयोवा में 2025 तक इस टैक्स को खत्म कर दिया जाएगा। हर राज्य में टैक्स की दरें अलग अलग हैं। ओयोवा यहाँ 1 से 4% तक inheritance tax लगता है। पति पत्नी, बच्चे, सौतेले बच्चे, माता पिता, दादा दादी, परदादा, पोते पोतियां और परपोते को टैक्स से छूट है। इनके अलावा अगर मृतक किसी और को अपनी संपत्ति का उत्तराधिकारी बनाता है तो उसे inheritance tax देना पड़ता है। अगर संपत्ति किसी चैरिटी में दान की जाती है तो $500 तक की छूट मिलती है। केंटकी में इस राज्य में मृतक से संबंध के आधार पर टैक्स लगता है। $1000 से ज्यादा की संपत्ति है तो उस पर 4% से 16% तक टैक्स लगाया जाता है। पति पत्नी, माता पिता, बच्चे, सौतेले बच्चे, पोते पोतियां और भाई बहनों को टैक्स में छूट मिली है। मैरीलैंड की अगर बात करें तो $1000 से ज्यादा की संपत्ति है तो 10% टैक्स भरना होता है। पति पत्नी, बच्चे, माता पिता, दादा दादी, पोते पोतियां, भाई बहन और चैरिटी को इससे छूट है। मैरीलैंड वो राज्य है जहां inheritance tax के साथ साथ एस्टेट टैक्स यानी संपत्ति कर भी देना होता है। inheritance tax से बचने का तरीका क्या है वो भी बता देते हैं कि हर चीज का तोड़ होता है। inheritance tax से बचने का भी तोड़ है। हालांकि इसका तोड़ तभी है जब मरने से पहले संपत्ति को बांट दिया जाए। अमेरिका में $18,000 तक के गिफ्ट पर कोई टैक्स नहीं लगता। अगर कोई व्यक्ति अपने मरने के बाद अपने उत्तराधिकारियों को inheritance tax से बचाना चाहता है तो वो जीवित रहते ही अपनी संपत्ति गिफ्ट में दे सकता है। वहीं शादीशुदा जोड़े $36,000 तक का गिफ्ट दे सकते हैं।